इसमिल्लाहिर्णी रहीम असलाम लैकॉम आज हम बना रहें ब्रेड पुडिंग तो सबसे पहले जो है मुझे जिन चीजों के जरूत अब बता दू मैं एक पैकट जो है मैंने फ्रेश क्रीम ले लिए चार जो है मैरी बिस्किट लिए मैंने उसके इस तरह मोटा मोटा कूट पंदना दाने पिस्ते के लिए उसको भी इस तरह मुटा मुटा कूट लिए है अब 15 दाने ही मैंने बदाम के लिए है इन दोनों में से कोई एक चीज है तो पही चल जाएगा जरूरी नहीं दोनों चीजें डाले लिए कि मुझे बदाम पसंद है तो इसलिए मैं बदाम भी झाल रही हूं थोड़ा साज है मैंने लिए है इलेशिक पॉडर कंडेंस में जितनी मुझे जरूत पड़ेगी फ्रेश मिल्क के लिए है घरम करके मैंने इसको ठंडा कर लिए है चार जो है मैंने बन लिए है यह बैकरी में आसानी के साथ में जाते स्थ में इस तरह दो जि क्रीम मैंने ले लिए इसमें मैं डाल दूँगी दो चमन जो है कंडेंस मिल्क करेंगे निक्स करेंगे इसको और दो चमन थोड़े से जो है मैंने इसमें डालने पिस्ते बिस्केट मिक्स करेंगे बिस्किट मैंने इसलिए डाल है कि इससे करशी कटेश आता है इसलिए मैंने यह बिस्किट डाले है एक तरह फटा जेंगे आप इसमें मैं डाल दूँगी कंडेंस मिल्क कि आप अपने टेस्ट के हिसाब से मीठा ले सकते हैं यह बहुत ज्यादा मीटा होता है कंडेंस मिल्क तो आप कम ज्यादा कर सकते हैं मैंने लिए है तीन चार समच इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरह मिक्स करेंगे इसको यहां पर ख्याल रहे कि दूट जो है ठंडा होना चाहिए निक्स को चुका है बड़ा सा बोल्ड लें लेगे नीचे वाले जो हिस्से हैं यह डाल देंगे इसमें इसके उपर जो है मैं डाल दूनी मिल्क अच्छी से डिप करेंगे झाल तूनी मिल्क की कि इसको भी इस तरह कि डिप करेंगे और उपर से यूँ रखते जाएंगे लाची पोटर ना भूल गे थी वो डाल दियागा ने भी यह बिस्किट डाल देंगे इस तरह कि यह दुकरी मिक्स करके रखिए यह डाल देंगे कि यह बिस्किन तरह कि अच्छाइ भी यह बिस्किन देंगे कि यह बिस्किस तरह कि आर देंगे थोड़े से बदाम पर से जो यह पिस्टे बचा के रखे ते यह डार देंगे जी प्रेट पुडिंग जो है हमारी त्यार हो चुकिए अब ठंडा होने के लिए मैं फ्रिज में रख दोंगी उसके बाद दिखाते हैं आप लोग को ऑजी ठंडी हो चुकिए अब जो है मैं महमानू का सरवय करूंगे इसके बाद फिर मैं टेस्ट करूंगी बहुत मज़ेकी बनिया बहुत अच्छी बनिया ज़रूर ट्राय कीजिएगए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा लाइक कीजिएगा शेर किजिए अपना